दोस्तों, आज हम राष्ट्रपति चुनाव लड़ने वाली प्रथम भारतीय महिला लक्ष्मी सहगल का जीवन परिचय आपको बताने जा रहे हैं। लक्ष्मी सहगल भारत की स्वतंत्रता संग्राम की सेनानी थी। वे आजाद हिंद फौज की अधिकारी तथा आजाद हिंद सरकार में महिला मामलों की मंत्री थी। लक्ष्मी सहगल का जन्म 24 अक्टूबर 1914 को मद्रास, जिसको अब चेन्नई के नाम से जाना जाता है, में हुआ था। इनको लक्ष्मी स्वामीनाथन के नाम से भी जाना जाता है। इनके पिता डॉक्टर स्वामीनाथन और माँ स्वाधीनता सेनानी अम्मुकुट्टी थी। प्रसिद्ध नृत्यांगना मृणालिनी साराभाई इनकी सगी बहन है। सहगल ने 1932 में विज्ञान में स्नातक परीक्षा पास की। 1938 में उन्होंने मद्रास मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस की और वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में गायनाकोलॉजिस्ट यानी जच्चा बच्चा रोग विशेषज्ञ बनी। कुछ दिन इन्होंने चेन्नई के कस्तूरबा गांधी हॉस्पिटल में बतौर डॉक्टर काम किया, जो एक सरकारी हॉस्पिटल था। एक डॉक्टर के तौर पर काम करने के बाद इन्होंने 1940 में सिंगापुर जाने का फैसला लिया। ये फैसला इन्होंने पी के एन राव के साथ उनकी शादी के टूटने की वजह से लिया। उस समय तात्कालिक सिंगापुर में बहुत सारे क्रांतिकारी रहते थे, जिसमें प्रमुख थे के पी केशव मेनन, एस सी गुहा और एन राघवन आदि। 1942 में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान उन्होंने घायल युद्धबंदियों की देखभाल की। इसी बीच 1943 में सिंगापुर में सुभाष चंद्र बोस का आगमन हुआ। सुभाष चंद्र बोस से मुलाकात करने के बाद लक्ष्मी सहगल ने आजादी की लड़ाई में उतरने की अपनी इच्छा जाहिर की, जिसके उपरांत सुभाष चंद्र बोस ने लक्ष्मी सहगल के नेतृत्व में रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट की घोषणा कर दी। रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट में इन्होंने अपने अथक प्रयासों से 500 से ज्यादा महिलाओं को जोड़ लिया और इस रेजिमेंट की प्रमुख होने के कारण वह कैप्टन नाम से जानी जाने लगी। अपनी दृढ़ इच्छा एवं साहस के कारण उन्हें कर्नल का पद दिया गया, जो कि संभवतः एशिया में किसी महिला को पहली बार प्रदान किया गया था। हालांकि वह कैप्टन लक्ष्मी के नाम से लोकप्रिय रही। द्वितीय विश्व युद्ध में जापान की हार के बाद ब्रिटिश सेनाओं ने आजाद हिंद फौज के सैनिकों को पकड़ना शुरू किया। 4 मार्च 1946 को सिंगापुर में पकड़े गए आजाद हिंद फौज के सैनिकों में डॉक्टर लक्ष्मी भी पकड़ी गई और उन्हें बर्मा में रखा गया। इस दौरान उन्हें मुकदमे के ट्रायल के लिए भारत भेजा गया। इस ट्रायल को लाल किला ट्रायल के तौर पर भी जाना जाता है। इस ट्रायल के दौरान भारत के स्वतंत्रता संग्राम ने एक महत्वपूर्ण मोड़ लिया। इस ट्रायल से स्वतंत्रता संग्राम में राष्ट्रवाद और लोकप्रियता की नई लहर आई, जिससे भारत में ब्रिटिश उपनिवेशवाद का अंत हो गया। जुलाई 1946 को उन्हें बरी कर दिया गया। डॉक्टर लक्ष्मी ने लाहौर में मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में कर्नल प्रेम कुमार सहगल से विवाह कर लिया और फिर कानपुर आकर बस गई। भारत की आजादी के बाद भी कैप्टन लक्ष्मी सहगल का सफर थमा नहीं। वह कानपुर में बसकर मेडिकल प्रैक्टिस करने के साथ विभाजन के बाद भारत आने वाले शरणार्थियों की सहायता करने लगी। उन्होंने 1971 में मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी की सदस्यता ग्रहण की और राज्यसभा में अपनी पार्टी का प्रतिनिधित्व किया। लक्ष्मी सहगल पूर्वी पाकिस्तान यानी आज के बांग्लादेश में अस्थिरता के कारण वहां से आने वाले शरणार्थियों के लिए कोलकाता में बचाव कैंप और मेडिकल कैंप शुरू किया गया। कैप्टन लक्ष्मी सहगल 1981 में गठित All India Democratic Women's Association की संस्थापक सदस्य थी। उन्नीस के भोपाल गैस त्रासदी में उन्होंने राहत कार्य में भूमिका निभाई। वहीं उन्नीस सौ चौरासी में सिख दंगों के समय कानपुर में शांति स्थापित करने में भी सक्रिय रहे। 2002 में चार party Communist Party of India, the Communist Party of India, मार्क्सवादी क्रांतिकारी समाजवादी पार्टी और ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक ने सहगल का समर्थन राष्ट्रपति चुनाव के लिए किया। उस समय राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार एपीजे अब्दुल कलाम थे। इस चुनाव में लक्ष्मी सहगल की हार हुई और एपीजे अब्दुल कलाम देश के राष्ट्रपति बने। सुभाष चंद्र बोस की आजाद हिंद फौज में कैप्टन रही डॉक्टर लक्ष्मी सहगल का लंबी बीमारी के बाद 23 जुलाई 2012 को अट्ठानवे वर्ष की आयु में कानपुर के एक अस्पताल में निधन हो गया। देश उन्हें स्वतंत्रता सेनानी, डॉक्टर, सांसद, समाजसेवी के रूप में सदैव याद रखेगा। कैप्टन सहगल की दो बेटियां थीं। पहली बेटी सुहासिनी अली और दूसरी बेटी अनीसा पुरी है। उनकी बेटी सुहासिनी अली उन्नीस सौ नवासी में कानपुर से मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी की सांसद भी रही हैं। स्वतंत्रता आंदोलन एवं स्वतंत्र उपरांत उनके महत्वपूर्ण योगदान और संघर्ष को देखते हुए उन्हें उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत के राष्ट्रपति के आर नारायण द्वारा उल्लेखनीय सेवाओं के लिए पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। 2010 में उन्हें डॉक्टरेट उपाधि से कलिकल यूनिवर्सिटी द्वारा सम्मानित किया गया। उनकी याद में कानपुर में कप्तान लक्ष्मी सहगल इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी बनाया गया है।